सुप्रभात बच्चों, आज हम कक्षा छठी विषय हिंदी व्याकरण, पुस्तक गुलमोहर हिंदी व्याकरण, वाक्यांश के लिए एक शब्द व पाठ बारह का सार, व्याख्यान एक पढ़ेंगे। बच्चों, इस व्याख्यान में हिंदी व्याकरण पुस्तक से वाक्यांश के लिए एक शब्द व पाठ बारह का सार है। तो इस व्याख्यान में संसार पुस्तक है का सार समझाया गया है और वाक्यांश के लिए एक शब्द समझाए गए हैं। तो बच्चों, अब हम शुरू करेंगे वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होते हैं। तो देखिए, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। भाषाओं में ऐसे भी शब्द होते हैं जो वाक्यांशों या बड़े कथनों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इन शब्दों के ज्ञान से बड़ी बड़ी बातों को संक्षेप में कहा जा सकता है। जैसे, यदि कोई कहता है, मेरा भाग्य अच्छा नहीं है तो इसके लिए एक शब्द अभागा का प्रयोग किया जा सकता है। बच्चों, भाषाओं में ऐसे भी शब्द होते हैं जो वाक्यांशों और कथनों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। वाक्यांश होते हैं वाक्य का अंश। तो कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो वाक्यांशों और कथनों के लिए इस्तेमाल कहे, किए जाते हैं। ये हमें उस चीज़ को संक्षेप में बताते हैं। जैसे यदि कोई कहता है, मेरा भाग्य अच्छा नहीं है तो इसके लिए हम एक शब्द अभागा का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे वाक्यांश के लिए एक शब्द। नंबर एक, बिना सोचे समझे किया गया विश्वास, अंधविश्वास। नंबर दो, जिसकी कल्पना न की जा सके, अकल्पनीय अकल्पनीय। नंबर तीन, जिसका कोई कारण नहीं हो, अकारण।
नंबर चार, जिसका कभी जन्म न होता हो, अजन्मा। नंबर पाँच, जिसके आने की तिथि निश्चित न हो, अतिथि। बच्चों, सबसे पहले बिना सोचे समझे किसी पर जब हम विश्वास करते हैं तो हम उसे कहते हैं अंधविश्वास। और जिसकी हम कल्पना नहीं कर सकते वो है अकल्पनीय, जिसकी कल्पना नहीं कर सकते। जैसे कुछ शब्दों के विलोम बनाने के लिए उनके सामने ए जोड़ा जाता है, तो उसी तरह जिसकी कल्पना नहीं की जा सकती अकल्पनीय। जिसका कोई कारण न हो अकारण, जिसका कारण न हो अकारण, बिना किसी कारण के। जिसका कभी जन्म न होता हो, यानी जिसका कोई जन्म नहीं होता, उसे हम कहते हैं अजन्मा। जिसके आने की तिथि निश्चित न हो वो होते हैं अतिथि। जिसके आने की तिथि निश्चित नहीं होती उसे हम कहते हैं अतिथि। तो बच्चों, अब देखिए आगे नंबर छः। नंबर छः, जिसकी तुलना न की जा सके, अतुलनीय। जो दिखाई न दे, अदृश्य। नंबर आठ, जिसका अंत न हो, अनंत। नंबर नौ, जो पढ़ा लिखा न हो, अनपढ़। नंबर दस, जिसका कोई नाथ न हो, अनाथ। तो बच्चों, जिसकी हम तुलना नहीं कर सकते वो होते हैं अतुलनीय, और जो दिखाई नहीं देते उन्हें हम कहते हैं अदृश्य। जिसका कोई अंत नहीं होता उसे कहते हैं अनंत। जो पढ़ा लिखा न हो उसे कहते हैं अनपढ़। और जिसका कोई नाथ न हो, जिसका कोई नाथ मतलब होता है रखवाला, जिसका कोई रखवाला न हो वो होते हैं अनाथ। तो बच्चों, अब देखिए आगे नंबर ग्यारह, जिसका भाग्य अच्छा न हो, अभागा। नंबर बारह है, जो कभी न मरे, अमर। नंबर तेरह है, कम भोजन करने वाला, अल्पाहारी। नंबर चौदह है, जिस पर विश्वास न किया जा सके, अविश्वसनीय।
नंबर पंद्रह, जो सहा न जा सके असहाय असहाय। तो बच्चों, जिसका भाग्य अच्छा नहीं होता उसे कहते हैं अभागा, और जो कभी न मरे वो अमर। कहते नहीं तो अमर है, कभी मर ही नहीं सकता। कम भोजन करने वाला, जो थोड़ा खाते हैं, अल्प, अल्पाहारी, अल्प जमा आहार, अल्पाहार होता है। उसी तरह कम भोजन करने वाला अल्पाहारी। जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता वो होता है अविश्वसनीय। जो सहा नहीं जा सके असहाय। तो बच्चों, जिसे हम सह नहीं सकते वो असहाय। नंबर सोलह, जिसका कोई सहायक न हो, असहाय। नंबर सत्रह, ईश्वर में विश्वास करने वाला आस्तिक। नंबर अठारह, आज्ञा का पालन करने वाला आज्ञाकारी। नंबर उन्नीस, जो चिकित्सा इलाज करता है चिकित्सक। नंबर बीस, जो ईश्वर में विश्वास न करता हो नास्तिक। नंबर इक्कीस, जिसने कोई अपराध न किया हो निरपराध। निर्जमा अपराध से बन गया, नीजमा अपराध से बन गया निरपराध। तो बच्चों, जिसका कोई सहायक नहीं होता, कोई सहायता करने वाला नहीं है, उसे कहते हैं असहाय। और ईश्वर में विश्वास करने वाला आस्तिक, आज्ञा का पालन करने वाला आज्ञाकारी, जिसे अंग्रेजी में ओबीडिएंट भी कहते हैं। जो चिकित्सा इलाज करता है, यानी जो चिकित्सा करता है, इलाज करता है, उसे कहते हैं चिकित्सक, अंग्रेजी में उसे कहते हैं डॉक्टर। नंबर बीस, ईश्वर में जो विश्वास न करता हो नास्तिक। जो भगवान में विश्वास नहीं करता उसे हम कहते हैं नास्तिक। आगे देखिए, जिस, जिसने कोई अपराध, जिसने कोई जुर्म न किया हो उसे कहते हैं निरपराध या बिना अपराध के। आगे देखिए, नंबर बाईस, जिसका कोई आकार न हो निराकार। नंबर तेईस, ऐसा स्थान जहां कोई भी व्यक्ति न रहता हो निर्जन। नंबर चौबीस, जिसके पास धन न हो निर्धन। नंबर पच्चीस, जिसे लज्जा न आती हो निर्लज।
नंबर छब्बीस, परिश्रम करने वाला, परिश्रमी। तो जिसका कोई आकार नहीं होता उसे हम कहते हैं निराकार। जहाँ कोई व्यक्ति नहीं रहता उसे कहते हैं निर्जन, यानी बिना जन के, बिना लोगों के। जिसके पास धन नहीं होता उसे कहते हैं निर्धन। और जिसे लज्जा नहीं आती हो उसे कहते हैं निर्लज। परिश्रम करने वाला परिश्रमी होता है, यानी मेहनती। आगे देखिए नंबर सत्ताईस, दूसरों पर उपकार करने वाला परोपकारी। नंबर अट्ठाईस, मास में एक बार होने वाला मासिक। नंबर उनतीस, वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक। नंबर तीस, जिस पर विश्वास किया जा सके विश्वसनीय। नंबर इकतीस, केवल शाक सब्जी खाने वाला शाकाहारी। तो बच्चों, जो दूसरों पर उपकार करता है उसे कहते हैं परोपकारी। मास में एक बार होने वाला उसे कहते हैं मासिक, और वर्ष में एक बार होने वाला वार्षिक। एक प्रत्यय जुड़ा है इन दोनों में। जिस पर विश्वास नहीं किया जा सके विश्वसनीय, जिस पर विश्वास किया जा सके विश्वसनीय। केवल शाक सब्जी खाने वाला शाकाहारी। आगे देखिए, अब हम पढ़ेंगे आगे और देखिए नंबर बत्तीस, समान अवस्था वाले समवयस्क। नंबर तैतीस, जिसमें सहने की शक्ति हो सहनशील। नंबर चौंतीस, वह जयंती जो पचास वर्ष पूरा होने पर मनाई जाती है स्वर्ण जयंती। स्वयं सेवा करने वाला स्वयं सेवक। तो सम, समान अवस्था वाले, उम्र वाले समवयस्क, जिसमें सहने की शक्ति हो सहनशील। जो पचास वर्ष पूरा होने पर जयंती मनाई जाती है उसे हम कहते हैं स्वर्ण जयंती, कहते हैं ना सिल्वर गोल्डन जुबली। और पच्चीस वर्ष पूरा होने पर बनाई जा मनाई जाती है वो होती है सिल्वर जुबली। तो सिल्वर जुबली, गोल्डन जुबली, उसे कहते हैं स्वर्ण जयंती। स्वयं सेवा करने वाला स्वयं सेवक।
जो खुद की स्वयं सेवा करने वाला है उसे हम कहते हैं स्वयं सेवक। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे इस पाठ का अभ्यास कार्य जो वाक्यांश के लिए एक शब्द का है। तो देखिए, प्रश्न है, मिलान कीजिए जिसकी कल्पना न की जा सके, अकल्पनीय। जिसका भाग्य अच्छा न हो, अभागा। जो सहा न जा सके, असहाय। जिसका कोई आकार न हो, निराकार। जिसमें सहने की शक्ति हो, सहनशील। सत्य बोलने वाला, सत्यवादी। जो दिखाई न दे, अदृश्य। जो दिखाई न दे, अदृश्य। बच्चों, ये वाक्यांश के लिए एक शब्द का अभ्यास कार्य है, आपको इसे पुस्तक में करना है। पाठ बारह संसार पुस्तक है, लेखक जवाहरलाल नेहरू। तो बच्चों, अब हम पाठ बारह संसार पुस्तक है जवाहरलाल नेहरू का सार पढ़ेंगे। जैसा कि आप जानते हो कि आपकी परीक्षा होगी, संसार पुस्तक है पाठ बारह की, क्रिया की, काल की और वाक्यांश के लिए एक शब्द की। तो बच्चों, अब हम शुरू करते हैं पाठ का सार। यह पाठ जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा अपनी पुत्री इंदिरा को लिखा गया एक पत्र है। इस पत्र में उन्होंने अपनी पुत्री को छोटी से छोटी वस्तु की जानकारी प्राप्त करने के लिए कहा है, ताकि भविष्य में बड़ी चीजों, दुनिया को समझने में आसानी हो। वह अपने पत्रों के माध्यम से अपनी पुत्री को विभिन्न देशों के बारे में जानकारी देते थे। इसलिए उन्होंने अपने पत्र में लिखा कि इंग्लैंड छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है।
बच्चे, इस पाठ में जवाहरलाल नेहरू जी ने अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को पत्र में लिखा कि यदि आप छोटी से छोटी चीज़ की जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको दुनिया को समझने के लिए आपको हर छोटी से छोटी चीज़ की जानकारी प्राप्त करनी होगी, ताकि भविष्य में आप बड़ी बड़ी चीज़ों, दुनिया की जानकारी प्राप्त कर सकें। वे अपने पत्रों के माध्यम से देश और दुनिया की खबरें उन तक पहुंचाना चाहते थे। उन्होंने पत्रों के माध्यम से बताया कि इंग्लैंड तो एक छोटा सा टापू है और हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है। तो ये सभी चीज़ें उन्होंने अपने पत्रों के माध्यम से अपनी पुत्री इंदिरा गांधी को समझाई। तो बच्चों, अब हम पढ़ेंगे आगे पाठ का सार। देखिए, हिंदुस्तान दुनिया का छोटा सा हिस्सा है, इसलिए दुनिया को समझने के लिए पत्रों में बताई गई बातों को ध्यान से पढ़कर समझना कि संसार एक है, इसमें रहने वाले सभी भाई बहन हैं। बड़े होकर इनके बारे में जानने के लिए तुम्हें खुशी होगी। एक समय ऐसा था जब धरती बहुत गर्म थी। इस पर कोई आदमी तथा जानवर नहीं थे। बच्चों, हिंदुस्तान दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा है, जबकि इंग्लैंड जो है एक छोटा सा टापू है। इसका अर्थ है हिंदुस्तान एक बहुत बड़ा देश है। जैसा कि उन्होंने अपने पत्रों में बताया कि संसार एक पुस्तक की तरह है, सारा संसार एक है। यदि हम संसार के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें इसमें रहने वाले लोगों के बारे में जानना होगा कि इसमें रहने वाले लोगों की क्या जाति है, क्या खान पान और क्या रहन सहन है। उन्होंने पत्रों में यह भी बताया कि हमारी धरती बहुत गर्म थी, इस पर कोई भी आदमी तथा जानवर नहीं थे। तो उन्होंने पत्रों के माध्यम से बताया धरती एक आग के गोले के समान थी।
आगे देखिए। परंतु आज यह संसार आदमियों और जानवरों से भरा हुआ है। पुराने जमाने में किताबें न होने पर भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनसे हमें किताबों जैसी जानकारी मिलती है, जैसे पहाड़, नदियाँ, समुद्र, जानवरों की हड्डियाँ आदि। संसार रूपी इस पुस्तक को पढ़ने के लिए प्राकृतिक वरदान पत्थरों और पहाड़ों को पढ़ना चाहिए। बच्चों, आज जो है ये संसार आदमियों और जानवरों से भरा हुआ है। कहते हैं ना कि भारत की जनसंख्या बहुत अधिक है, तो चारों ओर आदमी और जानवर सब कुछ भरे हुए हैं। पुराने जमाने में जब किताबें नहीं थी तो हम कई चीज़ों की जानकारी क्या करते थे? पहाड़ों, नदियों और समुद्रों से प्राप्त करते थे। उसी तरह यदि हमें संसार रूपी पुस्तक को पढ़ना है तो हमें प्राकृतिक वरदान पत्थरों और पहाड़ों को पढ़ना चाहिए। तो देखिए आगे, सड़क पर या पहाड़ के नीचे पड़ा हुआ एक रोड़ा संसार रूपी पुस्तक का एक पृष्ठ है, जिस पर इसी भाषा को सीखने के लिए अक्षरों को जानना ज़रूरी है। उसी प्रकार प्रकृति को समझने के लिए प्रकृति के वरदानों, पत्थर व रोड़े आदि को भी जानना ज़रूरी है। यदि तुम अपनी आँखों से देखो और कानों से सुनो तो तुम्हें वह अपनी पूरी कहानी तो देखिए, सड़क पर या पहाड़ के नीचे एक पड़ा हुआ रोड़ा संसार रूपी पुस्तक का एक पृष्ठ है। जिस प्रकार किताबों के अंदर जब जानकारी होती है तो उसे हम उसके अंदर पृष्ठों से पढ़ते हैं, पेजों से। उसी प्रकार हम प्रकृति की जानकारी भी प्रकृति की चीज़ों से ही प्राप्त करते हैं। जैसे संसार की जानकारी पुस्तक के पृष्ठ से होती है और प्रकृति की जानकारी सड़क पर या पहाड़ के नीचे पड़े हुए उस रोड़े से भी होती है। जिस प्रकार इसी भाषा को सीखने के लिए अक्षरों का जानना ज़रूरी है, उसी प्रकार प्रकृति को समझने के लिए उसके वरदान पत्थर व रोड़े आदि के ज्ञान को भी जानना ज़रूरी है। यदि तुम अपनी आँखों से देखो और कानों से सुनो तो तुम्हें उसकी पूरी जानकारी प्राप्त हो सकती है। तो बच्चों, पत्थरों और रोड़ों से भी हमें प्रकृति की जानकारी अच्छे से प्राप्त हो सकती है। यानी प्राकृतिक वरदान जो हमारे हैं, उन्हीं के द्वारा हम प्रकृति की जानकारी प्राप्त कर सकें, कर सकते हैं। देखिए आगे। चमकीला सा नुकीला बनने तक की कहानी सुना देगा। वह बता देगा कि कभी वह भी चट्टान का टुकड़ा था और किस प्रकार पहाड़ों से बहकर दरिया में पहुँच गया। इस दौरान बहते बहते उसके किनारे घिस गए। वह चिकना और चमकदार हो गया। यदि दरिया उसे और आगे ले जाता तो बच्चों, एक पहाड़ों और समुद्र के नीचे पड़ा हुआ रोड़ा जो है, अपनी कहानी बता देता है कि वह चमकीला और नुकीला कैसे बना। क्या होता है बेटा, एक चट्टान का टुकड़ा जब टूटता है तो सालों साल वहाँ पड़ा रहता है, उसके बाद आगे आगे कहीं बढ़ता चला जाता है तो उसके कोने घिसते चले जाते हैं। सालों साल वह नदी के किनारे होता है तो फिर धीरे धीरे वह समुद्र के पास जाता है। उसका जो चमकीला और नुकीला होने का सफ़र है, वह बहते बहते उसके कोनों के घिसने पर बनता है। तो यदि पहाड़ों से बहकर दरिया में पहुँचता है तो उसके किनारे भी घिस जाते हैं और वह चिकना भी हो जाता है और चमकदार भी हो जाता है। और यदि यही टुकड़ा, ये पत्थर का रोड़ा जो है, यदि दरिया उसे और आगे ले जाता तो क्या होता देखिए। यदि दरिया उसे और आगे ले जाता तो वह घिस घिस कर बालू का एक कण बन जाता। इसलिए यदि रोड़ा अपनी कहानी बता सकता है तो पहाड़ों और दूसरी चीज़ों से भी भिन्न भिन्न प्रकार की जानकारी प्राप्त की जा सकती है। बच्चों, जिस प्रकार चट्टान का टुकड़ा घिस घिस कर बालू का कण बन जाता है और वह रोड़ा अपनी कहानी बता देता है, उसी प्रकार पहाड़ों से और दूसरी चीज़ों से हमें प्रकृति की जानकारी प्राप्त हो सकती है। तो इस पाठ में यही समझाया गया है कि संसार एक पुस्तक है और हमें यदि इसकी जानकारी प्राप्त करनी है तो हमें संसार में जो बसे देश हैं, उसमें रहने वाले लोगों की जानकारी, उनकी जा, उसमें रहने वाले लोगों की जाति, उनका खान पान खान पान और रहन सहन पता करना होगा, तभी हम संसार के विषय में जान पाएँगे। उसी प्रकार देखिए, चट्टान का एक टुकड़ा, पत्थर का एक नुकीला टुकड़ा जो है, टूट कर उसके कोण घिस जाते हैं, नदी में पड़ा रहता है तो वह चिकना और चमकदार भी बन जाता है। एक छोटा सा रोड़ा अगर अपनी कहानी सुना सकता है तो हम प्रकृति के वरदान पत्थरों, पहाड़ों, नदियों और समुद्रों से हम प्रकृति की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए बच्चों, अब बात करेंगे हम आज के गृह कार्य की। तो गृह कार्य गृह कार्य है आपका वाक्यांश के लिए एक शब्द याद करो वह लिखो। आपको वाक्यांश के लिए एक शब्द अपनी कॉपी में लिखने हैं और उन्हें याद भी करना है और मेरी मेल आईडी पर आपको होमवर्क भी सेंड करना है। धन्यवाद बच्चों, अब हम मिलेंगे अपने अगले व्याख्यान में।